आप देख रहे हैं sanmarglive 7।
JDU के राष्ट्रीय नेतृत्व में हुए बदलाव के बाद अब 10 January को JDU की राज्य कार्यकारिणी एवं राज्य परिषद की संयुक्त बैठक होने वाली है। इस बैठक पर बिहार के तमाम सियासी दलों की निगाहें टिकी हुई है। वजह साफ है, राष्ट्रीय कार्यकारिणी में जिस तरीके से Nitish कुमार ने राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद छोड़कर आरसीपी सिंह को राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दिया, उसी के बाद से बिहार में भी जदयू में बदलाव के संकेत है। सूत्र यह भी बताते हैं कि राज्य कार्यकारिणी में भी बड़ा फेरबदल हो सकता है। इसके तहत कई पुराने चेहरों को हटाकर नए चेहरों को लाया जा सकता है। इस बैठक की अध्यक्षता प्रदेश अध्यक्ष वशिष्ठ नारायण सिंह करेंगे और इस बैठक में मुख्यमंत्री Nitish कुमार एवं राष्ट्रीय अध्यक्ष रामचंद्र सिंह यानी आरसीपी सिंह भी उपस्थित रहेंगे। इस बैठक में राज्य कार्यकारिणी और राज्य परिषद के सभी सदस्यों के साथ साथ पार्टी के लोकसभा एवं राज्यसभा के सभी सांसद, विधायक, विधान परिषद, क्षेत्रीय प्रभारी, बिहार से राष्ट्रीय परिषद के सभी सदस्य, प्रकोष्ठ के प्रदेश अध्यक्ष एवं प्रदेश प्रवक्ताओं के साथ साथ ही विधानसभा चुनाव में पार्टी के पराजित उम्मीदवारों को भी बुलाया गया है। तो बिहार विधानसभा चुनाव में JDU ने काफी अच्छा प्रदर्शन नहीं किया, जिसकी वजह से लगातार JDU के नेता बैठक कर रहे हैं। राष्ट्रीय राष्ट्रीय टीम बनने के बाद अब राज्य स्तर पर भी बैठक हो रही है और ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि राज्य स्तर पर भी बड़े फेरबदल पार्टी में की जा सकती है। हम आपको सीधे लिए चलेंगे Patna, जहां इस वक्त हमारे सहयोगी सदाब हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सदाब से हम जानकारी लेते हैं। सदाब, 10 January को JDU के राज्य कार्यकारिणी की बैठक हो रही है, इस बैठक को लेकर क्या कुछ जानकारी आपके पास है?
रेखा, ऐसा है कि जब से अरुणाचल प्रदेश में बीजेपी ने सात में से छह विधायक जदयू के अपने में शामिल किया है, तब से मुख्यमंत्री Nitish कुमार जदयू के यानी अपनी पार्टी की संगठनात्मक गतिविधियों में ज़्यादा भाग ले रहे हैं। मुझे जैसा आपको पता है कि पिछली बार राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक हुई थी जिसमें राष्ट्रीय अध्यक्ष मुख्यमंत्री पद ने छोड़ दिया, मुख्यमंत्री Nitish कुमार ने छोड़ दिया था और आरसीपी सिंह को राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दिया था। उसके बाद से लगातार मुख्यमंत्री Nitish कुमार जदयू की जदयू की पार्टी की संगठनात्मक पूरे संगठन पर बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। तो इसी क्रम में जब राष्ट्रीय कल शनिवार को आरसीपी सिंह अपने पार्टी के मुख्यालय में उन्होंने कल आकर बहुत सारे नेताओं से वो मिले भी और बहुत सारी बातें भी की और उसी में उसी क्रम में ये अनाउंसमेंट हुआ है कि 10 January को साढ़े दस बजे के आसपास ये मीटिंग बुलाई गई है, जिसकी अध्यक्षता वशिष्ठ नारायण सिंह जो प्रदेश अध्यक्ष हैं वो करेंगे।
तो बहुत ज़्यादा ये उम्मीद की जा रही है कि जिस तरह से राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में राष्ट्रीय अध्यक्ष और इस तरह Nitish कुमार ने जो फैसले लिए हैं, हो सकता है कि इस बार जो राज्य स्तर पर जो बैठक बुलाई गई है, इसमें भी कोई ना कोई बड़ा फैसला होगा ही। और लोगों की नज़र है, जिस तरह से आपको ये पता है कि अभी कहीं ना कहीं एनडीए के अंदर बीजेपी और जदयू के रिश्ते में तब से खट, खटास आई हुई है अरुणाचल प्रदेश वाले मामले को लेकर।
सदाब, भले ही अरुणाचल प्रदेश के मामले को लेकर के खटास आई है, लेकिन अगर हम खुले मंच की बात करें या फिर मीडिया से बात करते हुए Nitish कुमार ने लगातार यही बोला है कि उन पार्टी में एनडीए में सब कुछ सही चल रहा है और ऐसे में 10 January को जो बैठक आयोजित की गई है, कुछ दिन पहले की भी अगर हम बात करें सदाब, तो ऐसी चर्चा थी कि JDU में युवाओं को मौका मिल सकता है और जो संकेत भी अभी मिल रहे हैं कि राज्य स्तर पर पार्टी में बड़े फेरबदल हो सकते हैं, पुराने चेहरों को हटाकर नए चेहरों को मौका मिलेगा।
इसके अभी कोई आधिकारिक सूचना तो ऐसी नहीं है, मगर ये ज़रूर कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री Nitish कुमार और आरसीपी सिंह मिलकर कोई ऐसा फैसला ज़रूर लेंगे जिससे कि वो राज्य स्तर पर पार्टी को और मजबूत करने की कोशिश उनकी रहेगी। तो बहुत मुमकिन है कि युवाओं को मौका दिया जाए और शायद इसी क्रम में Nitish कुमार ने अपना पद भी छोड़ा था कि वो ये एक तरह से मिसाल भी दे रहे हैं कि पा, पार्टी में नए लोगों को आगे बढ़ाया जाए और शायद इसमें युवाओं को ज़रूर मौका मिलेगा, ये उम्मीद तो ज़रूर की जा रही है।
बिल्कुल, और इसके साथ ही साथ आप जिस तरीके से पार्टी ने विधानसभा चुनाव में प्रदर्शन किया, कई पार्टी के दिग्गज नेता जो हैं वो चुनाव हारे हैं, ऐसे में उन विधायकों को भी जिन्होंने जिन्हें टिकट मिला था और वो चुनाव में हार गए, उन उम्मीदवारों को भी बुलाया गया है इस बैठक में।
बिल्कुल, इसमें सारे वो अहम नेता होंगे जिन अहम नेताओं को ज़रूर बुलाया गया है और कहीं ना कहीं ये इस पर फैसला ज़रूर लिया जाएगा, क्योंकि 43 सीट सिर्फ लाकर बिहार में Nitish कुमार ने बहुत, Nitish कुमार को कहीं ना कहीं ये अंदर से ज़रूर एहसास है कि उनकी पार्टी को उतनी सीट नहीं मिली जितनी उनको उम्मीद थी। तो आगे के दिन में पार्टी को मजबूत करने के लिए नए चेहरे को सामने लाना और ख़ास के युवा चेहरे को सामने लाने की तो कोशिश ज़रूर होनी चाहिए और वो ज़रूर Nitish कुमार के ध्यान में होगा और आरसीपी सिंह के ध्यान में ज़रूर होगा। इसलिए ये उम्मीद ज़रूर करेंगे कि कहीं ना कहीं वो नए नेताओं को आगे करेंगे ही।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद सदाब हमें तमाम जानकारियां देने के लिए। तो JDU की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में हुए बदलाव के बाद अब सबकी नजरें 10 January को होने वाली बैठक पर टिकी हुई है। JDU की 10 January को राज्य स्तर राज्य के नेताओं के साथ बैठक है। ऐसे में इस बैठक में ऐसे अनुमान लगाए जा रहे हैं कि कई बड़े फेरबदल हो सकते हैं। अब देखना होगा कि आने वाले समय में JDU आखिर किस तरीके से अपने संगठन मजबूती को लेकर के अपने पार्टी का विस्तार नए तरीके से करती है, ये देखना काफी दिलचस्प होगा।